आपके पास एक healing energy है जिससे आप किसी को भी healthy कर सकते हैं Hello friends, I am Samir Narat, international motivation speaker and life coach आपके विचार वो healing energy create करती है Dr. Joseph Murphy, इनके किताब है Power of His Subconscious Mind वो किताब में उन्होंने mental healing, distance healing के बारे में बताया है अब ये healer बनने के आपको ज़रुद नहीं है Because आप एक already healer हो, आपके मन में जो भी विचार पैता होते है specially कोई इनसान के लिए, अगर उसमें emotions attached हैं तो आप वो healing कर सकते हो लेकिन होता क्या है? जब कोई इनसान तकलीफ में होता है जो हमारे बहुत नस्दीक है, हमारा friend, कोई relative, हमारे family members तो वो case में जो emotions create होते हैं, वो negative emotions होते हैं सामने वाली के तकलीफ के वज़े से वो तकलीफ वाले emotions, negative emotions पैदा होते हैं जिससे आपको भी बहुत नुकसान होगा और सामने वाले इनसान को भी बहुत नुकसान होगा तो win-win situation के लिए जाए यार, आप उनको दुआए भीजिए, blessings भीजिए, God bless you कहिए, God bless you with health कहिए, बाहर बाहर, God bless you के बारे में सोचिए, तो सामने वाले इंसान को वो healing energy मिल जाएगे, Dr. Joseph Murphy का एक बहुत अच्छा वीडियो था YouTube के उपर, जिसमें उनोंने कहा था, जो patient होता है, या फिर जो मरीज होता है, उसको सबसे जादा तकलीफ उसके friends, relatives और family members देते हैं, बार बार negative सोच के, वो इनसान बहुत गैरी खाई में जाता है, तो ऐसे मत कीजिए यार, अगर क्लीफ से गुजर रहा है, तो आप उसके लिए सबसे बड़ा तौफा यही दे सकते हैं, आपके blessings, blessings भीजी यार, बहुत आसान है, दुआएं भीजी जिसके साथ आप emotionally connected है, उसके लिए दुआएं निकालना बहुत आसान है, you can create those blessings, so from today onwards, from this moment onwards, keep sending blessings to all, you can send blessings to whole world, पूरे blessings create कर सकते हैं, और एक चीज़ हमेशा याद रखना, जो भी आप दूसरों को देते हैं, वही आपके जिन्दगी में multiply होके आता है, तो आप भी blessings से भर जाएंगे, और सामने वाले लोगों को भी जिन्दगी में खुशियाली आ जाएगी, और इसलिए आज के बाद God bless you का ज